अखबारों में अगनी मिसाइल की बार-बार असफलता और उसके परीक्षण में हो रही देरी की काफी चर्चा थी अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में ऐसी देरियां होती ही रहती हैं लेकिन देश ये बात समझने को तैयार नहीं था अपनी समस्याएं हमें खुद ही सुलजानी थी लोग अपने अपने ढंग से देरी का मतलब निकाल रहे थे अमूल के एक विज्ञापन में तो हसी हसी में यहां तक सुझाव दे डाला गया कि अगनी को चलाने के लिए उन्हें अमूल मक्षन का इस्तेमाल इंधन के तौर पर करना चाहिए परीक्षन में देर होने के कारण अखबार हाथ धो कर हमारे पीछे पड़े थे और बार-बार की असफलता से मेरे दल का मनूबल तूट चुका था मुझे वे अनेक अवसर याद आए जब हमारे दल के नेताओं ने हमारा मनूबल बढ़ाया था मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी ऐसा ही कुछ करूं मैंने एक सभा आयोजित करके अपने दल के दो हजार सदस्यों को संबोधित किया हमें एक महान अवसर दिया गया है सभी बड़े अवसरों के साथ बड़ी चुनोतियां भी जुड़ी होती है हम हिम्मत नहीं हार सकते हमारे देश को हमसे कम से कम इतना तो मिलना ही चाहिए मैं बात खत्म कर ही रहा था कि अनायास मेरे मुह से निकला मैं वादा करता हूं कि अगले परीक्षण में अगनी का प्रक्षेपन सफल रहेगा मेरा दल अचानक उर्जा से भर उठा मेरे दल ने जबर्दस्त इच्छा शक्ती दिखाते हुए बड़ी लगन से काम किया आखिर प्रक्षेपन की तारीख 22 मैं 1989 तय हुए सीना के जनरल और रक्षा मंत्री जैसे गणमान्य व्यक्ति प्रक्षेपन देखने आए प्रक्षेपन से पहली रात हम पूर्णिमा की चांदनी में दमकते समुद्र तट पर सहर के लिए गए गरच्ती लहरें चट्टानों से टकरा रही थी हम सभी के मन में ये प्रश्न घुमड रहा था कि क्या कल अगनी का प्रक्षेपन सफल रहेगा लेकिन इस बारे में कोई भी कुछ बोलना नहीं चाहता था आखिर रक्षा मंत्री ने चुप्पी तोड़ी और मुझसे पूछा खलाम कल हमें अगनी की सफलता की खुशी कैसे मनाने चाहिए तुम्हारी क्या इच्छा है प्रश्न सरल था लेकिन मैं तुरंत उसका उत्तर नहीं दे पाया सूचने लगा कि मुझे क्या चाहिए मेरे पास क्या नहीं था और तभी मुझे एक खयाल आया मैंने का हमें अपने शूद केंद्र में एक लाख पौधे रोपनी है रक्षा मंत्री का चेहरा चमकुठा उन्होंने गदगद होकर भविश्यवानी की अगनी की सफलता के लिए धर्ती माता तुम्हें आशीर बात देगी कल हमें सफलता जरूर मिलेगी अगले दिन सुभह साथ बच कर दस मिनट पर अगनी का प्रक्षेपन हुआ एकदम बाधा रहित और तुटी हीं ये बिलकुल ऐसा ही था जैसे कोई बुरे सपने के बाद जागे और पाए कि उज्वल सवेरा उसका स्वागत कर रहा है विभिन्न कार्य के इंद्रूं पर पांच वर्षों तक लगातार चले काम का अच्छा परिणाम मिला था कुल छैसो सेकिंड की सुंदर उडान ने हमारी सारी ठकान को पूँच डाला बरसों की मेहनत की ये अदभुत परिणती सामने आई थी ये मेरे जीवन के महानतम क्षणों में से एक था और हमेशा रहेगा कर दो तक लिए जाए लाए लाए तकर वे और हमें से एक सह आजाया रहेगा